Welcome to Pure Cooking. इस वीडियो में मैं हैदराबादी शादियों में सर्व किए जाने वाली अंगूरी रबड़ी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, यानी जो khoye ki kheer में रसगुल्ला डाल के सर्व की जाती है वो वाली। तो पहले हम खीर बना लेंगे। इसके लिए वन लीटर और उस पर पाव लीटर मैंने दूध गर्म कर लिया है। आधे घंटे से इसे मैंने गर्म कर लिया है ताकि ये अच्छे से गाढ़ा हो जाए। अभी देखिए मैंने बर्तन में छोटे बाउल में 10 से 15 Zafran की काड़ियाँ ली है। ये खीर का सारा जो फ्लेवर है ये इसी की वजह से आता है। अब हम इसको अच्छे से Zafran को घुला के साइड में रख देंगे। अब देखिए कलर छूट गया है Zafran का, साइड में रख देंगे। ये 200 ग्राम खोया है, इसे मैंने फ्रिज से निकाला है। थोड़ा सा ये लूज़ हो गया है, इसमें अब हम और थोड़ा दूध डाल के इसे थोड़ा सा रनी कंसिस्टेंसी का बना लेंगे। और खोया भी मैंने साइड में रख दिया है। थोड़ा दूध हम निकाल के ठंडा कर लेंगे कॉर्नफ्लावर मिक्स करने के लिए। अब देखिए खीर बनाने के लिए दूध का गर्म करना बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है। दूध की बो ख़त्म होनी चाहिए, कच्ची बो, तब तक हम इसे गर्म करेंगे और बिल्कुल दाग नहीं लगना चाहिए दूध। तो आपने देखा कि मैंने जो Zafran वाला दूध था वो इसमें ऐड कर दिया। Zafran इसमें बहुत ज़्यादा ऐड ना करें क्योंकि Zafran कड़वा होता है, उससे खीर भी कड़वी हो जाएगी। इतना मैंने जितना बताया है वो काफ़ी है। अब हम इसमें कलर ऐड करेंगे, येलो फूड कलर, क्योंकि Zafran जितना भी आप डाल लेंगे कलर ऐसा नहीं आएगा जैसे कि शादियों में होता है। तो थोड़ा थोड़ा करके मैं ऐड कर रही हूँ क्योंकि हर कलर अलग होता है, अपनी रंगत अलग तरीके से छोड़ता है। तो क़रीबन मैंने पाव चमचा इसमें कलर ऐड कर दिया है। अब ये परफेक्ट कलर आ गया है। आप इसमें रेडीमेड अगर कस्टर्ड पाउडर यूज़ करेंगे तो कलर लाने की ज़रूरत नहीं है। अब देखिए 50 ग्राम काजू और बादाम है, इसको हमने पीस लेना है, पाउडर बना लेना है काजू और बादाम को। और देखिए जो मैंने दूध बाहर साइड में रखा था वो ठंडा हो गया है, तो इसमें मैं हाफ कप, ये जी जो कप आपको दिख रहा है उसी कप से हाफ कप कॉर्नफ्लावर ऐड करेंगे। ये खीर थोड़ी सी पतली होती है बखदरे दूसरी खीरों के। अब हम इसमें ये कॉर्नफ्लावर मिक्स करेंगे और लगातार चलाते हुए पका लेंगे। तो जैसे मैंने आपको कहा, खीर अच्छी बनने के लिए दूध का अच्छा गर्म होना बहुत ज़रूरी है। अब थोड़ा थोड़ा करके हम ये जो हमने ड्राई फ्रूट्स पीस करके रखे हैं, बादाम और काजू, वो ऐड कर देंगे। इसमें आप इसी स्टेज पर आप Pista ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने अच्छा लगेगा इसीलिए गार्निश के लिए उठा के रखा है। आप चाहें तो इसी में 75 ग्राम kaju badam और Pista एक साथ पीस के ऐड कर दें। अब देखिए जो हमने खोआ ऐड किया, खोए को घुला के रखा था वो भी मैंने ऐड कर दिया। खोए को अच्छे से पकाने के बाद में अब हम इसमें शक्कर ऐड करेंगे। शक्कर 200 ग्राम है क्योंकि खोए की मिठास होती है और दूध भी मैंने गाढ़ा कर लिया है, यानी 1.25 लीटर से 1.1 लीटर कर लिया है, तो उसकी भी मिठास होगी। अब देखिए ये गाढ़ा हो रहा है, तो अब हम स्टोव की फ्लेम बंद कर देंगे और इसको ठंडा कर देंगे क्योंकि खीर को हमें ठंडा ही सर्व करना है। अब 20 ग्राम के करीब मैंने Pista लिए हैं, इसको मैंने बिल्कुल दरदरा सा पीसा है क्योंकि हम इसको ऊपर से गार्निश के लिए यूज़ करेंगे।
इस खीर को ऐसे ही सर्व किया जाता है हैदराबादी शादियों में। देखिए इसमें मैं इसको मैंने बर्फ़ पे रख दिया था और ठंडा होने के बाद में फ्रिज में रखा है। देखिए अब ये थोड़ी सी गाढ़ी हो गई है। अब हम इसको सर्व करेंगे ये आ, क्या बोलते हैं रसगुल्ले के साथ में। रसगुल्ला थोड़ा सा छोटे साइज़ का ऐड किया जाता है, लेकिन मेरे पास यही है तो मैं यही ऐड कर रही हूँ। पहले उसका सारा रस निकाल लें बिल्कुल आसानी बिल्कुल ध्यान से, ताकि वो टूटे नहीं। और उसके बाद में सर्व करते वक्त ही ये रसगुल्ला ऐड करें। तो और जो हमने Pista पीस के रखा था मोटा मोटा वो इस पर ऐड कर देंगे और सिल्वर वर्क ऐड करेंगे। तो ये एक शाही हैदराबादी डेलिकेसी है जो हमारी शादियों में सर्व किया जाता है, तो ज़रूर ट्राई कीजिए ये रेसिपी। और अगर आपको मेरी ये अंगूरी रबड़ी की रेसिपी अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़रूर एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए Pure Cooking चैनल को ऐसे ही यूज़फुल वीडियोस के लिए। और खीर अच्छी बनने के लिए खीर का जो दूध है उसे बिल्कुल जलाना नहीं है। जितना अच्छा आपका दूध पकेगा आपकी खीर उतनी ही अच्छी पकेगी। तो ये टिप को ज़रूर याद कर रखिए। स्लो फ्लेम पर, दम वाली फ्लेम पर आपको दूध को पका लेना है गाढ़ा होने तक, तो खीर अच्छी बनेगी इंशाल्लाह।
फोकस खीर पे मारो।